दोस्त, इस वीडियो में हम बात करेंगे manta network का। manta में आपको अभी कैसा मूवमेंट देखने को मिलता है, क्या है इसका सपोर्ट जोन है, क्या है इसका रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा। इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे आपके एंट्री के बारे में, आपके टारगेट के बारे में। तो दोस्त, यहाँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे चैनल से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा, मेक श्योर आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। अब देखिए, अभी अगर हम manta network के ओवरव्यू की बात करें तो इसका करंट प्राइस आपको 1.04 के रेंज में देखने को मिलता है, 1.7% का डाउन ट्रेंड मूवमेंट है। अगर इसके हम 24 आवर के प्राइस फ्लक्चुएशन की बात करें तो ये आपको 0.95 से लेके 1.07 के रेंज में देखने को मिलता है। ओवरऑल अच्छी रिकवरी हुई है इसके प्राइस में, बट फ्रेश बाइंग करेक्शन पे होगी, जो अभी आपको डाउनफॉल और करेक्शन देखने को मिल रहा है। अगर इसके हम मार्केट कैप की बात करें तो ये आपको तीन सौ पंचानवे मिलियन का देखने को मिलता है, जो कि बुल मार्केट में इजीली एक बिलियन के रेंज को क्रॉस करेगा। मतलब जो आप इसका करंट प्राइस देख रहे हैं, इससे ये इजीली टू एक्स से लेके थ्री एक्स का रिटर्न आपको दे सकता है। अगर इसके हम 24 आवर के ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात करें तो ये सिर्फ आपको 75 मिलियन का देखने को मिलता है। अभी इसके ट्रेडिंग वॉल्यूम काफी लो है, बट जैसे जैसे इसकी डिमांड बढ़ेगी, इसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम बढ़ेगी, इसके साथ इसका प्राइस भी ग्रो करेगा। सप्लाई की अगर हम बात करें तो सर्कुलेटिंग सप्लाई तीन सौ चौरासी मिलियन की है। टोटल सप्लाई मैक्सिमम सप्लाई एक बिलियन है। अब सप्लाई फिक्स होने की वजह से इससे ज़्यादा मार्केट में सप्लाई आएगी नहीं। जैसे जैसे डिमांड बढ़ता जाएगा इसका प्राइस ऊपर जाता जाएगा और हम ऐसे इस बुल मार्केट में इसका एक ऑल टाइम हाई देख सकते हैं। सबसे पहले हम इसके प्रीवियस ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट देंगे, फिर नया एक ऑल टाइम हाई आपको 2025 में देखने को मिलेगा। अब अगर इसके हम इन्फो की बात करें तो इसकी इन्फो में आपको इसकी वेबसाइट मिल जाएगी, जहां विजिट करके आप इसके फंडामेंटल के बारे में रीड आउट कर सकते हैं। इसकी कम्युनिटी में आप इसके ट्विटर हैंडल डिस्कॉर्ड को ज्वाइन कर सकते हैं फर्दर अपडेट के लिए। अगर आप इसके फंक्शन को जानना चाहते हैं या कब कब मार्केट में इसकी कितनी सप्लाई रिलीज होगी, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अगर इसके हम ऑल टाइम हाई की बात करें तो इसका ऑल टाइम हाई लगा हुआ है फोर डॉलर का, जिससे हम 74% के डाउन ट्रेंड पे हैं। तो रिकवरी वाइज सबसे पहले हम इसका ब्रेकआउट देंगे। और अगर इसके हम बॉटम की बात करें तो इसका ऑल टाइम लो लगा हुआ है 0.56 का, जिससे हमने थोड़ा ऊपर बाय करा था। 0.60 का हमारा बाइंग रेंज था, जिसको हम होल्ड कर रहे हैं। एटलीस्ट हमें थ्री एक्स लेके फाइव एक्स का रिटर्न मिले। अब मैं आपको लेके चलता हूँ ट्रेडिंग व्यू पे और देखते हैं manta network के चार्ट पैटर्न को। तो आप देख सकते हैं पहले हमने manta का फोर आवर का टाइम इंटरवल लिया हुआ है। फोर आवर के अकॉर्डिंग मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि जो हमारा रेजिस्टेंस है वो एक स्ट्रेट लाइन है और जो सपोर्ट है वो ट्रेंड लाइन है। प्राइस एक्शन इसी के बिटवीन में मूव हो रहा है, तो इस पैटर्न को हम बोलते हैं असेंडिंग ट्रायंगल का। इसमें अगर हम अपने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देंगे तो मार्केट में अच्छी रिकवरी होगी, तो वो आपको रिकवरी देखने को मिली भी। बट अभी जो आपको मार्केट में डाउनफॉल और करेक्शन देखने को मिल रहा है उसके साथ हम अपने रेजिस्टेंस को एज ए सपोर्ट रीटेस्ट करने आए हैं। तो जिन लोगों ने भी मुझे फॉलो करके और बॉटम पे अपनी बाइंग करी है वो अभी अच्छे प्रॉफिट में होंगे। स्टिल उनको कोई फोमो एंट्री लेने की कोई जरूरत नहीं है। बट जिनके पास बिल्कुल भी manta नहीं है वो अगर हल्का करेक्शन आता है, आपको रेंज मिलता है 0.96 का या 0.97 का, तो वहां पे आपकी फर्स्ट एंट्री हो जाएगी। टारगेट आपका होगा वन डॉलर का।
1.3 का, 1.7 का, 2 डॉलर का, जो कि आपको शॉर्ट टर्म से लेके मिड टर्म में देखने को मिलेगा। बाकी इसके ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट हम देंगे जाके 2025 में, जब बुल रन का टाइम आएगा। फिलहाल अगर हम 4 आवर के अकॉर्डिंग देखें तो अभी मार्केट में कोई खास वॉल्यूम है नहीं, तो आपको मैक्सिमम यहाँ डोजी टाइप कैंडल देखने को मिलेंगे। बाकी अगर हम ईएमएस के अकॉर्डिंग देखें तो इनका डायरेक्शन अपसाइड में है, तो मार्केट में अच्छी रिकवरी होगी। टारगेट मैंने आपको बता दिया है। अब अगर इसके साथ इसके हम डेली टाइम इंटरवल की बात करें तो देखिए डेली के अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे हम एक रेंज बाउंड मूवमेंट दे रहे हैं, जिसमें हम अपने सपोर्ट अपने रेजिस्टेंस दोनों को रिस्पेक्ट करेंगे। मतलब जब हम अपने सपोर्ट के पास जाएंगे तो आपकी बाइंग होगी, रेजिस्टेंस के पास जाएंगे तो आप इसको सेल करके प्रॉफिट बुक करेंगे। जब तक हम इन बिटवीन में रहेंगे तब तक आप ऐसे ही प्रॉफिट बुक करेंगे, बट जैसे ही हम अपने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देंगे आपको बड़े मूवमेंट देखने को मिलेंगे मार्केट में। तो आप देख सकते हैं अभी की डेट में हमने ब्रेकआउट दे दिया है। अब यहाँ पे अप ट्रेंड वाला मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा और जब भी हम अप ट्रेंड में होते हैं तो मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि या तो आपको बुल फ्लैग का पैटर्न देखने को मिले या फिर हायर हाई हायर लो का पैटर्न देखने को मिले। तो यहाँ पे हायर हाई हायर लो का पैटर्न फॉर्म होता है तब भी रिकवरी होगी, और अगर बुल फ्लैग का पैटर्न फॉर्म होता है तब भी मार्केट में रिकवरी होगी। मेजर अभी हमारा रेजिस्टेंस निकल के आएगा ये 200 का ईएमए, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि 200 ईएमए का मेजर रोल होता है। अगर हमारी कैंडल क्लोजिंग होती है 200 ईएमए के ऊपर, मतलब होगा कि हम अप ट्रेंड में हैं, मार्केट में अच्छी रिकवरी होगी, बड़े लेवल के आपको टारगेट मिलेंगे। बट अगर हमारी कैंडल क्लोजिंग नीचे है इसके, तो हम डाउन ट्रेंड में हैं, जो कि चीज़ अभी आपको मार्केट में देखने को मिलता है, स्पेशली manta में। तो अगर हम इसका ब्रेकआउट दे देते हैं, हमें 200 ईएमए का सपोर्ट मिल जाता है, तो अच्छी रिकवरी हो सकती है मार्केट में। बड़े लेवल का टारगेट मैंने आपको बताया है कि बुल मार्केट में इजीली हम इसके ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट देंगे, जो कि है चार डॉलर का। फिर हम टारगेट रख सकते हैं 5 से लेके सात डॉलर का। इन केस अगर आपने इसको हाई प्राइस में बाय करा है तो आपको जो डीसीए का जोन मिलेगा वो जोन मिल सकता है 0.92 का। अगर आपको डीसीए का जोन मिलता है तो आपकी बाइंग होगी, सेकंड एंट्री होगी, अदरवाइज आपकी फर्स्ट एंट्री को ही हम लॉन्ग टर्म में होल्ड करेंगे। तो होप आपको ये वीडियो का अपडेट अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छी लगते हैं प्लीज वीडियोस को लाइक किया कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।